हेलो फ्रेंड, आज हम लोग बात करेंगे oppo A38 का स्मार्टफोन के बारे में। अगर आपके पास oppo A38 का स्मार्टफोन है, अगर आप Gmail account lock लगा के भूल जाते हैं ना, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिए। यहाँ पर आपको हम बताएंगे फ्री में घर बैठे बिना कंप्यूटर में आपका Gmail account lock को कैसे आप फ्री में रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपका जो भी कंट्री है उसको सिलेक्ट करना है, उसका नेक्स्ट करना है। यहाँ पर देखिए डॉट का ऑप्शन मिलेगा, आपको डॉट में सेलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए वाईफाई का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको सबसे पहले वाईफाई को कनेक्ट कर लेना है। अब देखिए oppo A38 का जो स्मार्टफोन है ना, अगर आप FRP and Gmail account lock आप लगा के भूल चुके हैं, पूरा वीडियो कंप्लीट देख लीजिए, फ्री में आपका अनलॉक हो जाएगा। यहाँ पर देखिए चेक इन फॉर update, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करते हैं। आगे आपका गूगल साइनिंग का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन आपका अनलॉक नहीं होगा। अब करना क्या है, सबसे पहले आपका स्मार्टफोन को बैक आना है। बैक आ जाने के बाद यहाँ पर आपको बता दें करना क्या है। अब देखिए सबसे पहले वाईफाई कनेक्ट कर दिए और उसका साइड में आप देखिए यहाँ पर साइड में एक लोगो मिलेगा आपको, इस लोगो में आपको सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट करते हैं ना, यहाँ पर कुछ इस तरह से आपका ऑप्शन खुल के आ जाएगा। सबसे ऊपर में देखिए क्यू आर कोड का एक ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट करना है। क्यू आर कोड में जैसे सेलेक्ट करते हैं इस तरह से ऑप्शन मिलेगा। सबसे नीचे में देखिए नियर बाई शेयर का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। सबसे नीचे में यहाँ पर देखिए नियर बाई शेयर वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। कुछ इस तरह से ऑप्शन खुल के आएगा, यहाँ पर टर्न ऑन कर देना है। उसके बाद सबसे नीचे में फिर से एक लोगो मिलेगा, यहाँ पर भी आपको सेलेक्ट कर देना है। जैसे आप सेलेक्ट करते हैं उसके बाद थोड़ा सा वेट करते हैं, ठीक है, वेट करना है, सेलेक्ट कर दिए। अब देखिए oppo A38 का जो स्मार्टफोन है ना, आप घर बैठे फ्री में आपका Gmail account lock का रिमूव कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले उसका थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा आपको, थ्री डॉट में सेलेक्ट करना है। यहाँ पर सबसे ऊपर में शेयर का ऑप्शन मिलेगा, आपको क्या करना है, शेयर वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। चलिए सेलेक्ट करके दिखाते हैं। सेलेक्ट कर दिए। जैसे सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर देखिए बहुत सारा आपका नोटिफिकेशन खुल के आ जाएगा। अब करना क्या है, यहाँ पर आपको मैसेज का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको सेलेक्ट करना है मैसेज वाला ऑप्शन में। तो चलिए सेलेक्ट करते हैं। मैसेज वाला ऑप्शन में आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन मिलेगा, कैंसिल एंड न्यू मैसेज। तो यहाँ पर न्यू मैसेज में सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है। टाइप क्या करना है, यहाँ पर आपको टाइप करना है सिंपल तरीके से वन टू वन। आप वन टू वन से यहाँ पर टाइप कर दिए हैं, देखिए send to one two one यहाँ पर आपको टाइप करना है। जैसे आप टाइप करते हैं थोड़ा सा वेट करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर जितना भी आपका यहाँ पर सारा कुछ ये सब हटा देना है, ठीक है। यहाँ पर जितना भी आपका टाइटल लिखा हुआ आ जाएगा उसको हटा देना है। अब यहाँ पर आपको टाइटल लिखना है। लिखना क्या है, यहाँ पर आपको टाइप करना है। टाइप क्या करना है, यहाँ पर आपको सिंपल तरीके से टाइप करना है W W W dot YouTube dot com, ठीक है। चलिए आप टाइप कर दीजिए W W W dot YouTube dot com. उसके बाद इससे सेंड करना है। चलिए सेंड करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर हम लोग यूट्यूब डॉट कॉम लिख दिए, सेंड कर दिए। कुछ टाइम यहाँ पर वेट करना है। आप देखिए यहाँ पर इस तरह शो करेगा, आपको बीच में वन टाइम रिप्लेस करना है। जैसे आप रिप्लेस करते हैं तो यहाँ पर देखिए आपका यूट्यूब का लोगो मिलेगा, बीच में सेलेक्ट करना है, आपका यहाँ पर यूट्यूब ओपन हो जाएगा।
oppo A38 का स्मार्टफोन में एंड्रॉयड वर्जन 13 का अगर आप F R P and Gmail account lock लगा के भूल चुके हैं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब अकाउंट वाला ऑप्शन में सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पर देखिए आपको वो यूट्यूब टीम ऑफ सर्विस का ऑप्शन मिलेगा, 3 नंबर में सेलेक्ट कर देना है। जैसे आप सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर आपका इंटरनेट ब्राउज़र ओपन हो जाएगा, ठीक है। आप थोड़ा सा वेट करना है, आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है। 100% घर बैठे फ्री में आपका जीमेल Account Lock Remove हो जाएगा। यहाँ पर आपको सर्च करना है। सर्च क्या करना है, देखिए सबसे पहले यहाँ पर सर्च करना है V N R O M bypass। चलिए सर्च करके आपको दिखाते हैं लाइव प्रूफ करके। पूरा वीडियो कंप्लीट देखिए, स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए। OPPO A38 का स्मार्टफोन में अगर आप जीमेल Account Lock लगा के भूल चुके हैं एंड्रॉयड वर्जन 13 का, कोई दिक्कत नहीं है, पूरा वीडियो कंप्लीट देख लीजिए, आपका स्मार्टफोन फ्री में अनलॉक हो जाएगा। तो चलिए पहले यहाँ पर हम लोग सर्च करते हैं। सबसे पहले सर्च क्या करना है, पूरा यहाँ पर आपको V N R O M bypass search कर लेना है। जैसे आप सर्च करते हैं सबसे ऊपर में देखिए बाईपास गूगल अकाउंट 2023। यहाँ पर सबसे पहले आपको सबसे ऊपर में आपका जो ऑप्शन शो कर रहा है ना बाईपास गूगल अकाउंट 2023, इसमें सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। अब यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन खुल के आ जाएगा। करना क्या है, देखिए यहाँ पर 3 नंबर में आपका सेटिंग्स का ऑप्शन मिल रहा होगा, सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर ओपन करना है और यहाँ पर आपका OPPO A38 का स्मार्टफोन है उसका सेटिंग्स ओपन हो जाएगा। नीचे जाना है, यहाँ पर देखिए सिस्टम सेटिंग्स में सेलेक्ट करना है। यहाँ पर देखिए आपका सबसे नीचे में जाना है, बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट करना है। अब देखिए यहाँ पर रीसेट फ़ोन का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करते हैं ना तो यहाँ पर आपका वर्क नहीं करेगा। यहाँ पर दोस्तों एंड्रॉयड वर्जन 13 में यहाँ पर आपका वर्क नहीं करेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। आप करना क्या है, यहाँ पर अगर आपका वर्क नहीं कर रहा ना तो कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले आपको बैक आना है। चलिए बैक आते हैं, पूरा बैक आ जाना है। और बैक आ जाने के बाद यहाँ पर सबसे ऊपर में आपको जाना है और यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन मिलेगा home screen and lock screen. देखिए यहाँ पर home screen and lock screen का ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट करना है। चलिए सेलेक्ट कर दिए जी। आप यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं ना, उसके बाद यहाँ पर देखिए बहुत सारा ऑप्शन खुल के आ जाएगा। अब करना क्या है, देखिए 2 नंबर में यहाँ पर होम स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा, 2 नंबर में होम स्क्रीन, तो यहाँ पर आपको 2 नंबर वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर आपका हैंडसेट दोबारा से ओपन हो जाएगा। चलिए यहाँ पर देखिए हम लोग का OPPO A38 का जो स्मार्टफोन है यहाँ पर हैंडसेट ओपन हो चुका है, लेकिन अभी भी यहाँ पर आपका वर्क नहीं करेगा, ठीक है। आप करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पर आपका clone phone को आपको यहाँ पर देखना है, आपका clone phone कहाँ है। तो यहाँ पर देखिए हम लोग के पास clone phone है, तो यहाँ पर हम इस clone phone को आपको ओपन करना है। हर ओप्पो का स्मार्टफोन में ऑलरेडी clone phone इंस्टॉल रहता है, तो आपको clone phone को ओपन करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी परमिशन मांगता है उसको परमिशन को अलाउ करना है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखिए clone phone, यहाँ पर हम लोग का परमिशन दे देते हैं। अब देखिए यहाँ पर clone phone ओपन हो गया। अब देखिए यहाँ पर this old device this new device, तो यहाँ पर आपको new device and old device, तो यहाँ पर आपको न्यू डिवाइस में सेलेक्ट करना है, अदर्स एंड्रॉयड में सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है, यहाँ पर देखिए क्यू आर कोड ऑप्शन आ जाएगा।
अब यहाँ पर इस फ़ोन को साइड में रखते हैं। अब करना क्या है, चलिए इस फ़ोन को थोड़ा सा साइड करते हैं। अब यहाँ पर कोई भी आपके पास कोई भी दूसरा एक स्मार्टफोन लेना है, कोई भी स्मार्टफोन हो, हो सकता है आपके पास कोई भी स्मार्टफोन हो, ठीक है। अगर ओप्पो का रियलमी का स्मार्टफोन है तो ऑलरेडी उसमें क्लोन फ़ोन इंस्टॉल रहता है। अगर आपका कोई दूसरा ब्रांड का स्मार्टफोन है तो आपको प्ले स्टोर में जाना है और वहाँ पर क्लोन फ़ोन लिखना है और वहाँ पर एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग के पास ओप्पो का ही स्मार्टफोन है तो ओप्पो का ऑलरेडी क्लोन फ़ोन इंस्टॉल रहता है। यहाँ पर ओपन कर दिए। अब देखिए यहाँ पर क्लोन फ़ोन आ चुका है। अगर आपका कोई दूसरा स्मार्टफोन है तो आपको प्ले स्टोर में जाके एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। क्लोन फ़ोन लिखना है। अब यहाँ पर ऑल डिवाइस लिखना है, ऑल में सेलेक्ट करना है, ऑल क्लोन फ़ोन में, और यहाँ पर क्यू आर कोड का स्कैन कर लेना है, ठीक है। चलिए क्यू आर कोड को स्कैन करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम लोग का क्यू आर कोड स्कैन हो चुका है। थोड़ा सा वेट करते हैं। अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। अब देखिए यहाँ पर आपका जितना भी डाटा है ना वो सारा कुछ यहाँ पर रीड करेगा। आपका जितना भी ओल्ड डिवाइस है ना उसका पूरा डाटा आपका न्यू डिवाइस में ट्रांसफ़र होगा। तो थोड़ा सा वेट करना है, रीड कर देगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर ट्रांसफ़र कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। जैसे आपका यहाँ पर ट्रांसफ़र कंप्लीट हो जाता है ना, अब करना क्या है, देखिए अब यहाँ पर पूरा वीडियो कंप्लीट देखना है, कहीं भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपका जितना भी चेक मार्क दिख रहा है ना, सारा चेक मार्क यहाँ पर आपको हटाना है। चलिए यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर जितना भी चेक मार्क है देखिए हट चुका है सब कुछ, इतना जितना भी चेक मार्क है ना सबको हटा देना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ऐप्स का एक ऑप्शन मिलेगा, ए डबल पी एस, तो यहाँ पर ऐप्स वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना गया। अब यहाँ पर आपका ऑल डिवाइस में जितना भी एप्लीकेशन है सब कुछ शो करेगा। तो यहाँ पर क्या करना है, एक एप्लीकेशन को सेंड करना है। यहाँ पर सेलेक्ट किए, यहाँ पर सेंड करना है, आपका जो भी पासवर्ड है उसको आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। चलिए हम लोग पासवर्ड डाल दिए। अब देखिए यहाँ पर ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा वेट करते हैं। तो कोई भी एक एप्लीकेशन को, कोई भी एक एप्लीकेशन को उठा के आपको सेंड कर देना है, ठीक है। ये देखिए ट्रांसफ़र कंप्लीट हो गया। यहाँ पर ऑल डिवाइस में आपको डन करना है और उस फ़ोन को आपको साइड में कर देना है और यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है। अब देखिए आपको न्यू फ़ोन में करना क्या है, थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर अभी भी ट्रांसफ़र कंप्लीट नहीं हुआ है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ट्रांसफ़र कंप्लीट हो गया। यहाँ पर आपको करना क्या है, डन का ऑप्शन में देखिए नीचे में डन का ऑप्शन मिला है, आपको क्या करना है, डन वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है। जैसे सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा, कोई भी एक सेलेक्ट करके आपको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर आपका फिंगर उंगर कुछ भी नहीं लगाना, ठीक है। ऊपर में स्किप का ऑप्शन मिलेगा, स्किप करना है। फिर से आपको डन वाला ऑप्शन में डन कर देना है और यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर बहुत सारा एप्लीकेशन आएगा, कुछ इंस्टॉल नहीं करना है। नीचे में डॉट मिलेगा, सेलेक्ट डॉट को हटा देना और ऊपर में स्किप कर देना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए गेट स्टार्ट का ऑप्शन मिलेगा, आपको गेट स्टार्ट में सेलेक्ट कर देना है। जैसे आप यहाँ पर गेट स्टार्ट में सेलेक्ट करते ना, आप देखिए घर बैठे फ्री में हंड्रेड परसेंट हम लोग का Gmail account lock Oppo A thirty eight का स्मार्टफोन पूरी तरह से अनलॉक हो चुका है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए, कुछ प्रॉब्लम आ रहा तो इसी वीडियो के नीचे में कमेंट जरूर कीजिए।